हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कैरियर विल स्टडी में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ क्लास सिक्स की सब्जेक्ट है हमारे पास खेल और स्वास्थ्य और पाठ है हमारे पास नौ। पाठ का नाम है प्राथमिक चिकित्सा, नशीले पदार्थ एवं उनके दुष्परिणाम। ठीक है, आज मैं आपको इस चैप्टर का सॉल्यूशन कराऊंगी अपनी इस वीडियो में। तो देखो, इसमें पहला प्रश्न है हमारे पास, प्राथमिक चिकित्सा क्या है? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे प्राथमिक चिकित्सा। जब कोई घटना घटती है तब डॉक्टर के आने से पहले घायल व्यक्ति का जो उपचार किया जाता है उसे प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है दूसरा, खेल के मैदान में प्राय किस प्रकार की घटनाएं घटती हैं? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे खेल के मैदान में होने वाली घटनाएं। नंबर वन है खेलते या दौड़ते समय बच्चों का गिर जाना और उनको चोट लगना। नंबर दो है खूब बहना, खून बहना, हड्डी टूटना या बेहोश होना। नंबर तीन है मांसपेशियों में खिंचाव तथा मोच आना। नंबर चार है निर्जलीकरण होना। अगला प्रश्न है नंबर तीन, प्राथमिक चिकित्सा के दो महत्व बताइए। तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे प्राथमिक चिकित्सा का महत्व। नंबर एक है प्राथमिक चिकित्सा की सहायता से घायल रोगी के जीवन की रक्षा होती है। नंबर दो, चोट की गंभीरता को कम करने में प्राथमिक चिकित्सा सहायक है। उसके बाद है प्रश्न नंबर चार, पेशियों के खिंचाव की स्थिति में क्या प्राथमिक उपचार करेंगे? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे पेशियों के खिंचाव की स्थिति में प्राथमिक उपचार। रोगी को आराम की स्थिति में लिटाएं और दर्द निवारक क्रीम लगाकर उसी स्थिति में छोड़ दें। अगला प्रश्न है पांचवा, हड्डी टूटने की स्थिति में आप तुरंत क्या करेंगे? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे हड्डी टूटने पर हम निम्नवत प्राथमिक उपचार करेंगे। नंबर एक, घायल व्यक्ति को भीड़ से हटाकर खुली हवा में लाएंगे तथा रोगी को धैर्य एवं सांत्वना देंगे। पॉइंट नंबर दो है, यदि इसके लिए लकड़ी की छोटी खपच्ची हो तो उनकी सहायता से टूटे अंग को बांध देंगे। नंबर तीन है, बड़ों की सहायता से स्ट्रेचर या एम्बुलेंस से घायल व्यक्ति को डॉक्टर के पास ले जाएंगे। उसके बाद प्रश्न नंबर छः है, डोपिंग किसे कहते हैं? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे डोपिंग। कभी-कभी खेल प्रतियोगिताओं में खिलाड़ी अपनी शारीरिक शक्ति को बढ़ाने के लिए शक्तिवर्धक नशीली दवाओं का प्रयोग करने लगते हैं, जिसे डोपिंग कहते हैं। प्रश्न नंबर सात है, नशीले पदार्थों का सेवन करने से शरीर पर क्या दुष्प्रभाव पड़ता है? तो उत्तर डालेंगे और लिखेंगे नशीले पदार्थों का सेवन करने से शरीर पर निम्नवत दुष्प्रभाव पड़ते हैं। नंबर एक, सिगरेट के धुएं से संपर्क में लगातार रहने से हृदय रोग और फेफड़ों का कैंसर होने की संभावना 25% तक बढ़ जाती है। नंबर दो, तंबाकू गुटखा चबाने से मुंह के कैंसर होते हैं। उसके बाद है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो देखो का है, सिगरेट और पान मसालों को बनाने में निकोटीन नामक विषैला रासायनिक तत्व प्रयोग किया जाता है। खा है, नशीले पदार्थों का शरीर पर बुरा प्रभाव पड़ता है। गा है, नशा करने वालों की संगत से बचें। और घा है, डूबते व्यक्ति को पानी से निकालकर पेट के बल लिटा देंगे।
तो इसी के साथ आपका ये चैप्टर समाप्त हो चुका है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू चैप्टर के साथ। धन्यवाद।